सो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो यहाँ पे हम एक बार फिर से देखने वाले हैं जो उत्तराखंड स्वास्थ्य विभाग भर्ती में हमने देखा था लास्ट जो वीडियोस हमने बनाई थी आपके लिए, वो जो है 1455 नर्सिंग ऑफिसर जो पदों पे जो है विज्ञप्ति जारी हुई है आयोग की तरफ से, उसके ऊपर हमने डिटेल से जो है आपको जानकारी दी थी कि कौन इसके लिए आवेदन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है, ठीक है। तो वो वो वीडियो से आपको समझ में आ गया होगा कि भाई कौन जो है उन पोस्टों के लिए चौदह सौ पचपन जो वैकेंसी है उसके लिए फॉर्म भर सकता है, उसके लिए आवेदन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है, ठीक है। आज हम इस वीडियो में ट्यूटर, जो ट्यूटर के पदों पे यहाँ पे भर्ती निकली है नर्सिंग में, उसके बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं, क्योंकि मैंने पहले, जैसे कि मैंने पहले अपूर्व में भी आपको बताया कि जो ट्यूटर के लिए जो एलिजिबिलिटी है और जो नर्सिंग ऑफिसर 1455 के लिए एलिजिबिलिटी है, दोनों में बहुत डिफरेंस है, ठीक है। तो देखिए इसके 1 दिसंबर से ऑनलाइन आवेदन शुरू हुए हैं और 21 दिसंबर इसकी लास्ट डेट है आवेदन करने की। तो क्योंकि इसके फॉर्म भरे ही जा रहे हैं तो फॉर्म तो आप भर ही रहे होंगे, और कई स्टूडेंट्स, कई कैंडिडेट हैं जो फॉर्म भरते टाइम आप लोगों को काफ़ी सारी जो है कुछ जो है ये दिक्कतें आ रही होगी या नहीं आ रही होगी, वो तो फॉर्म भरते टाइम आपको पता लग रहा होगा। लेकिन जो है इसके फॉर्म जो है 1 दिसंबर से भरना शुरू हो गया, 21 तारीख इनकी लास्ट डेट है, ठीक है। 21 तारीख को ही शुल्क जमा करने की भी लास्ट डेट है। ये जो है, ये जो पद है 31 पद है, 31 पदों पे ये विज्ञप्ति जो है निकली हुई है, जिसमें कि 6 पद अनुसूचित जाति के हैं, एक अनुसूचित जनजाति का है, 5 ओबीसी के हैं, 3 ईडब्ल्यूएस के हैं, 16 पद जनरल के इसमें हैं। उसमें भी आपने देखा होगा कि भाई जो कैटेगरी सब कैटेगरी वाइज, जैसे अनुसूचित जाति में एक पद जो 6 टोटल पद हैं, जिसमें कि एक उत्तराखंड महिला का एक है, बाकी 5 ओपन है इसमें, ठीक है। अनुसूचित जनजाति में केवल एक पद है, ओपन है वो। ओबीसी में 4 पद जो है यहाँ पे जो है टोटल 5 पद हैं। तो अनुसूचित जाति के देखिए टोटल 6 पद हैं, जिसमें कि आपके पास में रिक्त पदों की संख्या 6 है, जिसमें 5 जो है ओपन है, एक पद जो है उत्तराखंड महिला के लिए है। ओबीसी में देखिए एक पद जो है यहाँ पे उत्तराखंड वुमेन्स के लिए है, 4 यहाँ पे ओपन है। ईडब्ल्यूएस में 3 पद हैं, तीनों जो है open cat EWS open category के हैं। और जनरल में जो है यूआर में 4 पद जो है उत्तराखंड महिला के लिए है, 12 ओपन पे कट यहाँ पे हैं, ठीक है। तो उत्तराखंड महिला का तात्पर्य है कि जो उत्तराखंड के ऐसे निवासी जिनके पास में उत्तराखंड का डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो, स्थायी निवास प्रमाण पत्र या मूल निवास प्रमाण पत्र हो, उससे तात्पर्य है, ठीक है। तो केवल जो उत्तराखंड महिला तीस परसेंट का आरक्षण है, क्योंकि यहाँ पे केवल उत्तराखंड महिला के ही पद यहाँ पे सृजित किए गए हैं कैट सब कैटेगरी वाइज। बाकी अन्य कैटेगरी में जैसे पुरुष सैनिक है या फिजिकली हैंडीकैप, उनका कोई पद यहाँ पे नहीं है, तो उनकी बात हम नहीं करेंगे। तो उत्तराखंड महिला से तात्पर्य जिनके पास में उत्तराखंड का स्थायी निवास प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, उनसे तात्पर्य, ठीक है। तो उनको यहाँ पे वे अपने सब कैटेगरी में उत्तराखंड महिला अप्लाई कर सकते हैं, उनका जो है जो आरक्षण का लाभ उनको यहाँ पे मिलेगा, तीस परसेंट का रिजर्वेशन, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो देखिए मैंने आपको बताया था कि भाई ट्यूटर के लिए, क्योंकि मैं भी जो है आ, इसी कुछ डाउट था आप लोगों के लिए, तो इसी डाउट को क्लियर करने के लिए आयोग में गया था। आयोग के ऑफिस में जो क्वारीज करी मैंने, तो उसमें जो मुझे पता चला है, जो शर्तें यहाँ पे पता लगी हैं, वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, ताकि खैर इसके फॉर्म तो वैसे भी भरे जा रहे हैं, लेकिन कई ऐसे कैंडिडेट होंगे जो अदर स्टेट के हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं उनको हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो शैक्षिक अर्हता एजुकेशन क्वालिफिकेशन, देखिए इसमें तो जो आ, सबसे पहला जो है आपके पास में एजुकेशन जो है एलिजिबिलिटी है वो एमएससी नर्सिंग या बीएससी नर्सिंग। देखो अगर आपके पास में एमएससी नर्सिंग है, ठीक है, तो फिर वहाँ पे आपको एक साल का अनुभव यहाँ पे आ, नहीं चाहिए, ठीक है। अगर लेकिन बीएससी नर्सिंग है, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग है, तो वहाँ पे एक साल का अनुभव आपको चाहिए। वो अनुभव जो आपका क्लिनिकल या टीचिंग का होना चाहिए, ठीक है। तो वो एक्सपीरियंस आपका क्लिनिकल या टीचिंग का होगा। दूसरा यहाँ पे बस यही है और एज यहाँ पे दे रखा है। अब यहाँ पे नीचे आगे हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे उत्तराखंड में जो रजिस्ट्रेशन है नर्सिंग काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन को यहाँ पे कोई भी जो है आपके पास में लिखा हुआ नहीं है, ठीक है। तो ये क्यों नहीं लिखा हुआ है, अगला यहाँ पे नीचे पहले हम देख लेते हैं। यहाँ पे जो है रिजर्वेशन में इन्होंने जो दिया हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है अभ्यर्थी का ऑनलाइन आवेदन करने की जो लास्ट डेट है यानी 21 दिसंबर तक जो है उसका जो आपका नर्सिंग में रजिस्ट्रेशन है वो रिन्यू होना चाहिए, ठीक है, एक्सपायर नहीं होना चाहिए, वो रिन्यू होना चाहिए, ठीक है। तो अब ये N U I D card जो है रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं होता है, अगर आप इसको दिखाते हैं तो ये आपका मान्य नहीं होगा, ये आप समझ लो। तो N U I D card आपका नहीं चलेगा, आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए नर्सिंग काउंसलिंग में। तो अब इसमें देखिए कि अब क्वेश्चन ये आता है कि भाई आप ऐसे कैंडिडेट जो कि अदर स्टेट के हैं, ठीक है, ऐसे कैंडिडेट जो अदर स्टेट के हैं उनका उत्तराखंड नर्सिंग काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन नहीं है।
लेकिन वे उत्तराखंड के स्थायी निवासी हैं, ठीक है, या फिर उनका टेंथ या ट्वेल्थ उत्तराखंड से हुआ है, तो क्या वे यहाँ पे एलिजिबल हैं? तो इसका आंसर होगा, इसका आंसर यस होगा, क्योंकि देखिए अदर स्टेट के कैंडिडेट अगर हैं, आपका आईएनसी में नर्स, जो इंडियन नर्सिंग काउंसलिंग है उसमें रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है, उसमें आप रजिस्टर्ड नर्स होना चाहिए। अगर आपका उत्तराखंड नर्सिंग काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन नहीं है, ठीक है, अगर आपका उत्तराखंड नर्सिंग काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन नहीं है यहाँ पे और आपका दूसरे स्टेट में रजिस्ट्रेशन है और आपका इंडियन नर्सिंग काउंसलिंग में आप रजिस्टर्ड नर्स हैं, तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं। तो ये आपके लिए वेटेज है कि अगर आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे नहीं है, आपने कहीं दूसरे स्टेट में ट्रांसफ़र कर रखा, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, इसमें ट्यूटर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये शर्तें हैं इसमें आपके पास में एमएससी नर्सिंग होनी चाहिए या फिर बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के साथ में एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो एक्सपीरियंस आपका टीचिंग या क्लिनिकल चलेगा, ठीक है। दूसरा ये है कि आपका रजिस्ट्रेशन, अगर आपका आईएनसी में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, आप रजिस्टर्ड नर्स होना चाहिए और आपका रजिस्ट्रेशन जो भी है वो वैलिड होना चाहिए, रिन्यू होना चाहिए। एन यू I D card आपका रजिस्ट्रेशन ये नहीं चलेगा। तीसरा ये है कि आपका जो एज है और इसमें जो रिजर्वेशन है कैटेगरी सब कैटेगरी वाइज, तो अगर आपको देखिए रिजर्वेशन का लाभ लेना है, अगर आप रिजर्व कैटेगरी के उसका आपको लाभ लेना तो उसके लिए आपके पास में उत्तराखंड का डोमिसाइल सर्टिफिकेट का होना ज़रूरी है, या फिर आपका टेंथ या ट्वेल्थ उत्तराखंड से होना चाहिए, तब आपको रिजर्वेशन जो कैटेगरी है उस कैटेगरी में आपको उसका वेटेज मिलेगा, अदरवाइज ये आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। बाकी तो ये आपको पता ही है, इसमें रिटर्न एग्जाम्स होगा जिसमें दो दो पार्ट्स रहेंगे। एक तो आपका 200 नंबर का जो पेपर होगा, इसमें इंटरव्यू के मार्क्स भी हैं, एक्सपीरियंस के मार्क्स भी हैं, तो ये दो जो है set A and set B में आपका रहेगा। तो जिसमें आपके जो 100 मार्क्स जो आपके नर्सिंग से संबंधित जो आपका फील्ड है और 95 के जो मार्क्स के जो क्वेश्चंस आएंगे वो general Hindi, general GS, GK और जो उत्तराखंड से रिलेटेड क्वेश्चंस है, इसके अलावा टीचिंग एप्टीट्यूड से संबंधित क्वेश्चन, बाकी इंटरव्यू और टीचिंग के जो है जो एक्सपीरियंस है उसके मार्क्स आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। और कुछ है नहीं इस फॉर्म को भरने में, और फॉर्म तो आप भर ही रहे हैं। अगर फॉर्म भरते टाइम अगर आपको कोई क्वारीज करनी है या कुछ पूछना है या आपको कुछ प्रॉब्लम्स आ रही तो आप कमेंट में कर देना, ठीक है। उसका जो है देखेंगे क्या होगा।